आपने अपना बारत देश जब स्वतंत्र हुआ 1947 से तब से आपने देखा तो कोई एक लीडर के नेतरुत्व में देश आगे बढ़ता है शुरू में अलग था पंडी जौला नेरू जी के नेतरुत्व में देश जब काम कर रहा था देश में जब ये लोग काम कर रहे थे तो सरदर वल्लबे पटे बाकी के जो लोग बहुत से हुट थे उन्होंने सबने मिलके वो देश चला है उसके बाद लाल बादूर शास्त्री इनका नितरुत हुआ है उसके बाद इंद्रा जी का नितरुत हुआ है इमरजंसी के वक्त इंद्रा जी को अपने देश के लोगों में थोड़ा सा उनको हरा दिया था वो खुद भी हर गई थी लेकिन उसके बाद वापिस जो लोग इकटा हुए अलग-अलग पार्टियों के जिसको हम चचड़ी गोलते है वैसा हुआ वो गवर्मेंट जादा चला नहीं अड़ाई साल के अंदर ही चुना हुए वापिस इंद्रा जी का नितरुत्व में उनका करिश्मा था उनके नितरुत्व में ही सरकार आई उसके बाद राजिव गांदिन के नितरुत्व में सरकार आई अभी मेमरों पार्लेमेंट बना 91 में ये भी 91 में हम साथ साथ तब एक कॉंग्रेस थी कॉंग्रेस के वे मेंबर पार्लमेंट के नाते हम वा चुनाव जीत के गए थे तब देखा था बहुत सालों से 1984 के बाद ठीक तरह से सुनो 1984 के बाद अपने देश में कोई भी एक ऐसा नेता कि उनके नितुरत्व में देश आगे जा रहा है ऐसा कभी हुआ नहीं अलग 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 गुट को एक करके देश को चलाने की कोशिश की गई लेकिन नौ साल आपने देखे होगे उसमें नरेंद्र मोधिर साब का नितुरत्वों में आज देश काम कर रहा है वो बाहर भी पॉपिलर है याने अबरोल बाहर अगर कोई भी देश में चाते हैं अपने भारत के तरफ से तो सब उनको सपोर्ट देते हैं सब उनको बहुत अच्या नेतरुत्वाइसे बोलते हैं और ऐसा हुते हुए उनका भी काम चालो है और यह काम करते वक्त आपने भी देखा वंदे भारत ट्रेन हो या अलग-अलग बहुत से कुछ रोडस और नैशनल हाईवे के ज सब फीक तरह से चालो है और सामने वाले विरोधक वो खुद का खाले अपना-पना स्टेट का देखते हैं अपने-अपने स्टेट का देते हैं यह कोई मुझे लीडर अपोजिशन में दिखा हो कि वो देश का सोचकर देश में काम कर रहा है ऐसा कहीं दिखाई नहीं देता और इतना बड़ा पॉपिलेशन होते हुए हमें सब को ऐसा लगा कि नरे नरमोदी साब के नेतरुतों में ही लोकसबा हो या आगे वाले ही चुना हो वो सहयोगी पार्टी के नाटी जैसे हम इससे पहले कॉंग्रेस के साथ जाते थे बीच में हमने सिवसेने का साथ हम अड माहराश्टा के सिवसे जाते है और अगे जाना चाहिए जो आज ठोड़े महाराश्टा स्विसेने साते ह। करने के लिए इसी मांध्यम से हमने सबने मिलके यह दिसेजन लिया है और यह होते हुए और पूरे विदायक हमारे साथ है मेंबर और पार्लीन हमेरे साथ है बाकी के पार्टी के वरकर हमेरे साथ है इसलिए आज मैं ने डेपवुटेट चीफ मिनिष्रटर59 का ओध दी बाकी के हमेरे सिन्यर नेता और नया भी कुछ लोगों को हमने आज तक इस गवर्मेंट में लेडी को प्रतिनी तो नहीं था आगे शायर हो देंगे लेकिन हमने वो भी सोचा और यंग जनरेशन को भी हमने कैबिनेट मिन्स करके नाते जैसे पहले मुझे याद है बुझवाय साब के नितरुदों में हमन सब लोगों को मौका मिला था अभी वैसाई संजय पंसोड़े हो या अपना अधिती तटकरे हो या अनिल भाहितास पाटिल हो ऐसे अलग अलग नए लोगों को भी हमने उसमें शामिल किया गया है और उसमें ट्राइबल को भी प्रतिनी तो मिलना चाहिए शर्लुकास को भी प्रतिनी तो मिलना चाहिए माइनर्टी को भी प्रतिनी तो मिलना चाहिए लेडिस को भी प्रतिनी तो मिलना चाहिए ऐसा सब सोचकर हमने यह मोका दिया है और आगे भी जो जब आप सीम साथ के साथ करेंगे बाकी बीसीम साथ के करेंगे बैटेंगे तो बाकी के भी लोगों को और मौका देने की हमारी कोशिश रहे